Hello everyone, welcome to my channel Wangxian cute love story. तो फ्रेंड्स चलिए अब हम अपनी स्टोरी age gap लव का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। और जो कोई मेरे चैनल पर न्यू है, अगर आपको स्टोरी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। तो चलिए स्टोरी को शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि वांगजी विंग को लेकर लैंड मेंशन आता है। लैंड मेंशन में विंग को जैसे ही सिचेन और लैंड कुरन देखते हैं वो दोनों बहुत खुश हो जाते हैं और विंग को हक कर लेते हैं। ये सब कुछ वांगजी देख रहा था। वांगजी ये देख के बहुत शौक था क्योंकि लैन कुरैन और सिचेन दोनों ही वांगजी को बहुत बुरी तरीके से इग्नोर कर रहे थे। उन्होंने तो एक बार भी वांगजी की तरफ देखा भी नहीं था। वो दोनों विंग का हाथ पकड़ते हैं और विंग को लेके अंदर मेंशन में जाने लगते हैं। किसी ने वांगजी की तरफ देखा भी नहीं था। वांगजी अपने मन में कहता है, ये क्या है, क्या इनको नहीं पता है कि मैं भी आऊँ, क्या ये लोग मुझे भूल गए हैं? लेकिन फिर भी वो कुछ नहीं कहता और चुपचाप से मेंशन में उन लोगों के पीछे चलने लगता है। जैसे ही वो विंग मेंशन में अंदर पहुंचता है, वेंचिंग किचन से बाहर आती है। वो जैसे ही विंग को देखती है तो दौड़ के आती है और विंग को हक कर लेती है। वो विंग से कहती है, विंग तुम कैसे हो, तुम जानते हो मैंने तुम्हें कितना मिस किया। विंग वेंचिंग को देख के स्माइल करता है और उसे बैक हक कर लेता है। वो वेंचिंग से कहते हैं, मैंने भी आपको बहुत मिस किया, पता है आपको। वेंचिंग विंग के विंग से कहती है, विंग नेक्स्ट टाइम ऐसे कभी मत जाना, तुम जानते हो जिस दिन से तुम गए हो हम तो जैसे हंसना ही भूल गए। तुम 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 ऐसे कैसे जा सकते हो, तुम तुम आइंदा ऐसे कहीं नहीं जाओगे, समझे तुम। विंग स्माइल करता है और कहता है, मैं कहीं नहीं जाऊंगा आपको छोड़ के, मुझे आप सबकी बहुत याद आई। वेंचिंग स्माइल करती है। कोई अभी भी वांगजी की तरफ देख ही नहीं रहा था। वांगजी देख रहा था कि सब लोग उसे इग्नोर कर रहे हैं। तभी सिचेन और लैनकुरन विंग का हाथ पकड़ते हैं और उसे सोफे पे ले जाके बैठ जाते हैं। वांगजी अपने अंकल से कहता है, अ, अ, अंकल वो मैं, लेकिन अं-, अंकल तो उसकी तरफ कोई ध्यान ही नहीं देते। वो ये देख के पूरी तरीके से शॉक्ड हो गया था। तभी वो अपने ब्रदर से बात करने की कोशिश करता है, ब्रदर मैं वो मैं आपसे कह रहा था कि क्या ऑफिस। उसके ब्रदर उसकी तरफ देखते भी नहीं है और विंग से कहते हैं, विंग तुम थक गए होंगे, तुम्हारे लिए मैंने वो। तभी वांग विंग वांग जी कहता है, ब्रदर मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे। लेकिन सिचेन तो जैसे उन्हें तो ऐसा फील हो रहा था जैसे वांग जी वहाँ है ही नहीं, कोई भी वांग जी की किसी बात को सुन ही नहीं रहा था। सिचेन और लैनकुरन दोनों विंग से बातें करने में बिजी थे। विंग को भी बहुत अजीब लग रहा था, वो बेचारा उससे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर इस मेंशन में चल क्या रहा है। वो सिचेन और लैनकुरन की तरफ देखता, फिर वांग जी की तरफ देखता। वो तो न लैनकुरन और सिचेन की बात का जवाब दे रहा पा रहा था, वो तो बस वांग जी को देखे जा रहा था। वांग जी तभी वेंचिंग की तरफ घूमता है। वो वेंचिंग से कहता है, वे, वे, वेंचिंग। तभी वेंचिंग कहती है, अंकल, और अंकल और विंग और सिचन, क्या तुम लोगों को भूख लगी है? ठीक है चलो मैं तुम लोगों के लिए लंच की प्रिपरेशन करती हूँ, ठीक है? ऐसा कह के वहाँ से चली जाती है। ये देख के तो वांगजी पूरा शॉक्ड हो जाता है कि बेंचिंग भी उसे इग्नोर करके चली गई, कोई भी उससे बात कर ही नहीं रहा था मेंशन में। तभी वो जोर से चिल्लाता है, आप लोग मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे हो? आप लोग मुझे ऐसे इग्नोर क्यों कर रहे हो? आखिर मैंने किया क्या है? जब लैनकुरन और सिचैन उसकी तरफ देखते हैं तो लैनकुरन गुस्से में वांगजी की तरफ देखते हैं। विंग तो बेचारा वांगजी के इस तरह चिल्लाने से पूरी तरीके से डर गया था। वो तो बस इन सब की तरफ देख रहा था क्योंकि जो कुछ मेंशन में चल रहा था उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वांगजी अपने अंकल से कहता है, अंकल आप मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे? ना आप बात कर रहे हो, ना ब्रदर बात कर रहे हैं, ना वेंचिंग बात कर रही है, आप लोग मुझसे गुस्सा क्यों हैं? लैनकुरन कहते हैं, ओह तो क्या तुम्हें बताना पड़ेगा कि हम तुमसे क्यों गुस्सा हैं? वांगजी कहता है, पर ब्रदर वो। तभी सिचैन कहते हैं, मुझे कुछ नहीं पता है, तुम्हें सब कुछ बातें जो करनी है वो अंकल से करनी होंगी, समझे तुम? और तुम मुझे अपनी किसी भी प्रॉब्लम में अब नहीं घसीटोगे। वांगजी कहता है, ब्रदर ब्रदर तो उसकी तरफ देख भी नहीं रहे थे, वो तो विंग की तरफ देखते हैं और स्माइल करने लगते हैं। विंग धीरे से सिचैन से पूछता है, ये सब क्या हो रहा है गग्गा? सिचैन कहता है, कुछ नहीं हो रहा, तुम्हें भी थोड़ी देर में पता चल जाएगा विंग, तुम रिलैक्स करो, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है और तुमसे कोई कुछ नहीं कह रहा है। विंग कहता है, पर आप सब मिस्टर लैन से ऐसे क्यों? सिचैन कहते हैं, विंग तुम साइलेंट रहो, तुम ये सब कुछ एंजॉय करो जो कुछ हो रहा है। विंग कहता है, क्या? सिचैन कहते हैं, हाँ। तभी लैनकुरन वांगजी से कहते हैं, वांगजी अच्छा तो तुम मुझे एक बात बताओ, क्या तुमने जो कुछ विंग के साथ किया वो सही था? वांगजी जब ये सुनता है तो वो अपना फेस नीचे कर लेता है। तभी लैनकुरन खड़े होते हैं और वांगजी के सामने आके खड़े हो जाते हैं और वांगजी से कहते हैं, तुमने जो कुछ किया है उसकी तुम्हें पनिशमेंट जरूर मिलेगी। तुमने हमारे बच्चे को बहुत सताया है, तुम्हारी वजह से हमारा बच्चा इतना बीमार हो गया, समझे तुम? इसकी पनिशमेंट तुम्हें ज़रूर मिलेगी। वांगजी ये सुनता है तो अपने अंकल की तरफ देखने लगता है। उधर सिचैन और विंग भी दोनों खड़े हो जाते हैं सोफे से और अंकल को देखने लगते हैं। विंग कहता है, क-, क-, अंकल क्या कह रहे हैं? सिचैन कहते हैं, मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता है विंग, मुझे नहीं पता अंकल क्या कह रहे हैं। तभी सिचैन कहता है, अंकल आप ये, ये क्या कह रहे हैं? तभी सिचैन लैनकुरन गुस्से में सिचैन की तरफ देखते हैं। सिचैन तो अपना फेस नीचे कर लेते हैं। तभी लैनकुरन वांगजी से कहते हैं, वांगजी अब मेरी बात सुनो अच्छे से, तुमने जो विंग के साथ किया है उसकी तुम्हें अब पनिशमेंट मिलेगी। वांगजी कहता है, प-, पनिशमेंट? पर आ, आ, अंकल पनिशमेंट किस लिए? मैंने उसके लिए विंग से माफ़ी मांग ली है।
तभी अंकल कहते हैं, तुमने माफ़ी मांग ली है और विंग ने तुम्हें माफ़ कर दिया है, लेकिन मैंने तुम्हें माफ़ नहीं किया है, समझे तुम? इसलिए अब तुम्हें पनिशमेंट मिलने जा रही है। विंग कहता है, पर अंकल। तभी अंकल गुस्से में विंग की तरफ देखते हैं। विंग भी अंकल की उन गुस्से वाली आंखों से डर जाता है और चुपचाप से अपना चेहरा नीचे कर लेता है। तभी वांग जी कहता है, अंकल कै, कै, कैसी पनिशमेंट? अंकल कहते हैं, तुम्हें जल्दी पता चल जाएगा, समझे तुम? वांग जी कहता है, पर अंकल मेरी बात सुनिए। अंकल कहते हैं, थोड़ी देर रुको, तुम्हें सारी पनिशमेंट समझ में आ जाएगी, समझे तुम? तभी विंग का सामान अंकल देखते हैं और एक मेड को, मेड को बुलाते हैं। वो मेड से कहते हैं, विंग का सामान नीचे वाले रूम में शिफ्ट कर दो। विंग तो बड़ी बड़ी आंखों से देख रहा था। वांग जी कहता है कि क्या कहा अंकल आपने, पर विंग का कमरा तो ऊपर है ना? तभी अंकल कहते हैं, ऊपर था पर अब नहीं है, अब नीचे विंग रहेगा मेरे पास वाले कमरे में। वांग जी कहता है कि क्या क्या कह रहे हैं अंकल आप? विंग तो बस बड़ी बड़ी आंखों से ये सब कुछ देख रहा था, क्योंकि उसे सचमुच कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इस टाइम इस मेंशन में चल क्या रहा है और इन लोगों के बीच क्या चल रहा है। तभी लेनकुरन कहते हैं, मैंने कहा विंग नीचे रहेगा, मेरे जो पास में कमरा है उसमें। वांग जी कहता है, पर अंकल मैं। तभी अंकल कहते हैं, तुम अपने रूम में रहोगे, तुम्हारी पनिशमेंट है कि तुम पूरा एक वीक विंग के पास नहीं आओगे, विंग से दूर रहोगे, समझे तुम, और विंग से बात भी नहीं करोगे। विंग ये सुनता है तो उस बेचारे की तो धड़कन फास्ट हो जाती है और वांग जी, वांग जी को तो ऐसा लगता है जैसे वो बस अभी गिरने वाला है और उसको हार्ट अटैक आने वाला है। वो कहता है, न, न, नहीं अंकल, आ, आप ऐसा नहीं कर सकते, आप जानते हैं ना कि विंग। तभी अंकल कहते हैं, क्यों क्यों, मैं कुछ नहीं जानता। वो विंग की तरफ देखते हैं और विंग से कहते हैं, विंग क्या तुम्हें मेरे इस डिसीजन से कोई प्रॉब्लम है? बेचारा विंग वो क्या कहे, वो तो अंकल की ऐसी आवाज़ सुन के ही डर जाता है और कहता है, नहीं अंकल मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अंकल विंग की तरफ देख के एक स्माइल करते हैं। वांग जी विंग को देख रहा था, वो गुस्से में विंग को देखता है, लेकिन विंग विंग तो अपनी नजरें नीचे कर लेता है। सिचैन को तो कुछ समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि सिचैन को इतना पता था कि अंकल ने उसने बस वांग जी को परेशान करने का प्लान बनाया था, लेकिन अंकल ऐसा कुछ सोच रहे हैं ये सच में सिचैन को नहीं पता था। तभी वहाँ वेंचिंग आ जाती है। तभी वांग जी कहता है, अंकल आप ऐसा नहीं कर सकते, आप जानते हैं ना विंग की तबीयत ठीक नहीं है और वो अकेला नहीं रह सकता। तभी वेंचिंग कहती है, क्यों विंग अकेला क्यों रहेगा वांग जी, विंग के साथ एक वीक तक उस रूम में मैं रहूंगी। सिचैन कहते हैं कि, कि क्या वेंचिंग, तो तुम क्यों? वेंचिंग कहती है, क्योंकि यहाँ किसी और को भी पनिशमेंट मिलनी चाहिए। वांग जी ने जितना विंग को परेशान किया ना, उतना किसी और ने मुझे भी परेशान किया है, इसलिए इन दोनों भाइयों को पनिशमेंट मिलना जरूरी है।
सिचैन कहते हैं वेंचिंग पर मैंने क्या किया है? वेंचिंग कहती है, सच में सिचैन आपको नहीं पता आपने क्या किया है? ठीक है, कुछ किया हो नहीं किया हो, लेकिन मैं आपसे बहुत गुस्सा हूँ, इसलिए अंकल आप टेंशन मत लीजिए, विंग के साथ मैं उसके रूम में रहूंगी। विंग बेचारा अपने मन में सोचता है, पर मुझे तो ओल्ड मैन के साथ रहना है, मुझे नहीं रहना किसी के साथ। बेचारा वांग जी वो बस विंग को देखे जा रहा था। वो अपने मन में कहता है, विंग कुछ कहो, कुछ तो बोलो, तुम बोलो अंकल को कि तुम मेरे साथ रहना चाहते हो। वांग जी विंग की तरफ देखता है, विंग वांग जी की तरफ देखता है और अपने मन में कहता है, सॉरी पर मैं अंकल से कुछ भी नहीं कह सकता, क्योंकि मैंने अगर अंकल से कुछ भी कहा तो वो सच में मुझे मार डालेंगे और मैं मरना नहीं चाहता ओल्ड मैन, इसलिए मुझे कुछ भी नहीं पता, लेकिन आप कुछ करिए ना, मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ। बेचारा विंग और वांग जी दोनों की हालत बहुत खराब थी। उधर से चैन कहती है, वांग जी मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, तुम्हारी वजह से देखो वेंचिंग मुझसे कितनी दूर हो गई है, वो मुझसे बात भी नहीं कर रही, कितना गुस्सा है। वेंचिंग तुम ऐसा मेरे साथ कैसे कर सकती हो? वेंचिंग अपने मन में स्माइल करके कहती है, सिचैन अब तुम्हें पता चलेगा तुमने मुझसे कितने सारे सीक्रेट्स छुपाए, तुम्हें सब कुछ पता था, तुमने मुझे फिर भी नहीं बताया। अब तुम्हारी ये पनिशमेंट है ताकि तुम लाइफ में मुझसे कुछ भी ना छुपाओ, समझे तुम? और स्माइल करने लगती है। उधर अंकल वहां से जाते वक्त टाइम कहते हैं, वांग विंग जाओ, थक गए हो ना, अपने रूम में जाओ और आराम करो, तुम्हारा रूम मैंने रेडी करा दिया है। विंग बस हूं कहता है और अंकल के पीछे जाने लगता है। वांग जी विंग को जाते हुए देख रहा था, वो उसे रोकना चाहता था, लेकिन सब जानते हैं कि अंकल का डिसीजन फाइनल डिसीजन होता है और कोई भी अंकल के डिसीजन को मना नहीं कर सकता। वेंचिंग भी उधर विंग के साथ उसके रूम में चली जाती है। अब हॉल में खाली सिचेन और वांग जी थे। वांग जी कहते हैं, ब्रदर ये सब कुछ क्या चल रहा है? सिचेन कहते हैं, मुझे नहीं पता वांग जी, पर तुम्हारी वजह से मेरी लाइफ कितनी डिस्टर्ब हो गई है तुम्हें पता नहीं है। वांग जी कहते हैं, क्या कहा ब्रदर, मे, मेरी वजह से? पर मेरी वजह से कैसे? सिचेन कहते हैं, तुम जानते हो तुम्हें बचाने के चक्कर में मैंने वेंचिंग से झूठ बोला, इस वजह से वो इतना गुस्सा है मुझसे। तुम जानती हो वो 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 मुझसे बात भी नहीं कर रही जब से तुम साउथ कोरिया गए हो, और अब तो उसने मुझसे दूर रहने का डिसीजन कर लिया है। वांग जी मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा, समझे तुम? वांग जी कहते हैं, ब्रदर आप तो मुझे समझिए। सिचेन कहते हैं, मैं सच में अब तुम्हें नहीं समझना चाहता, तुम तुम सब इन लोगों ने मिलके मेरे साथ क्या किया है तुम लोगों को पता भी नहीं है। वो गुस्से में चिल्लाते हैं और वो भी अपने रूम में वहां से चले जाते हैं। वांग जी कहते हैं, ये सब कुछ मेरे साथ ही क्यों होता है? ऐसा कह के बेचारा चुपचाप अपने रूम में जाता है और अपने रूम में जाके वो बेड पे बैठ जाता है और कहता है, नहीं मैं विंग से दूर नहीं रह सकता, मैं विंग को अपने कमरे में लेकर ही आऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, ऐसे कैसे अंकल विंग को मुझसे दूर रख सकते हैं, वो भी एक वीक के लिए? बिल्कुल नहीं, मैं विंग से एक घंटे दूर नहीं रह सकता। एक वीक कितना होता है, और वो वो मुझसे बात भी नहीं कर सकता। अंकल ऐसी के, अंकल ऐसा कैसे कर सकते हैं? नहीं अंकल ऐसा नहीं कर सकते, पर मैं अंकल की इस बात को नहीं मानूंगा, ऐसा कहता है और बेड पर लेट जाता है। उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। उधर हम विंग को देखते हैं। विंग और वेंचिंग जैसे ही रूम में एंटर करते हैं, विंग वेंचिंग से कहता है, ये सब क्या हो रहा है वेंचिंग? वेंचिंग कहती है, विंग तुम्हें इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जो कुछ हो रहा है वो होने दो, इन लोगों को पनिशमेंट मिलना भी ज़रूरी है। विंग कहता है पर, पर तभी वेंचिंग कहती है, क्यों, क्या तुम वांगजी से दूर रहना नहीं चाहते? क्या तुम अंकल की बात नहीं मानना चाहते? वेंचिंग कहती है, विंग इन लोगों को समझाना जरूरी है, नहीं तो इन लोगों को समझ नहीं आएगा कि ये कब गलत और कब सही करते हैं। विंग कहता है पर वेंचिंग कहती है, विंग तुम रेस्ट करो आराम से, तुम्हें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारी हेल्थ अच्छी नहीं है ना, ठीक है तुम यहाँ रेस्ट करो, मैं तुम्हारे लिए अच्छे से जूस लेके आती हूँ, ठीक है। ऐसा कह के वेंचिंग वहाँ से चली जाती है। विंग बेड की बेड पे बैठता है और कहता है ये सब क्या हो रहा है, मैं यहाँ नहीं रहना चाहता, मैं तो ओल्ड मैन के पास रहना चाहता हूँ, मैं मिस्टर लैन के पास रहना चाहता हूँ, मुझे यहाँ नहीं रहना। अंकल ऐसा कैसे कर सकते हैं हमारे साथ, मैं क्या करूँ, ऐसा कहता है और बेचारा वॉशरूम में चला जाता है। अब हम थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं। सबके लिए लंच रेडी था, सब लोग लंच टेबल पे बैठे हुए थे। तभी वांगजी ऊपर से आता है, वो सबकी तरफ देखता है। वांगजी को बहुत गुस्सा आ रहा था सब पर, लेकिन वो किसी से कुछ नहीं कहता। तभी वो देखता है कि विंग और वेंचिंग दोनों लंच टेबल पर लंच रख रहे थे। तभी वांगजी विंग्स के पास जाता है और विंग से कुछ कहने की कोशिश करता है, लेकिन तभी अंकल वांगजी से कहते हैं, दूर रहो उससे, उसके पास आने की भी कोशिश की तो याद रखना तुम्हारी पनिशमेंट डबल हो जाएगी। वांगजी अंकल अंकल की तरफ दिखता है और कहता है क्या? अंकल कहते हैं हाँ, अगर तुमने विंग से बात करने की भी कोशिश की ना तो ये पनिशमेंट बढ़ के दो वीक की हो जाएगी, समझे तुम? वांगजी कहता है अंकल सच में? अंकल कहते हैं हाँ, इसलिए कह रहा हूँ चुपचाप से बैठो, अपना लंच फिनिश करो और फिर ये फिर मुझे तुमसे और सिचन से ऑफिस के बारे में कुछ बात करनी है, समझे तुम? बेचारा विंग वो अपने मन में सोचता है पर मुझे तो मिस्टर लैन से बात करनी थी, मुझे पूछना था वो मुझसे इतना गुस्सा क्यों थे, लेकिन यहाँ तो कुछ और ही चल रहा है, मैं क्या करूं, ऐसा सोचता है बेचारा, लेकिन वो क्या कर सकता था। तभी वांगजी सोचता है कि विंग उसके पास आके बैठेगा। जैसे ही सब लंच के लिए बैठते हैं तभी वांग विंग जैसे ही वांग जी के पास बैठने वाला होता है, लैन कुरैन अपने पास की चेयर खिसकाते हैं और विंग से कहते हैं, विंग इधर आओ, मेरे पास बैठो, यहाँ इधर आओ बच्चा। विंग बेचारा शॉकिंगली वांग जी को फिर कुरैन को दोनों को देखने लगता है, लेकिन क्या कर सकता था। वो वांग जी के पास वाली चेयर से उठता है और अंकल के पास जाके बैठ जाता है। वांग जी को ये देखकर तो और गुस्सा आ रहा था। वो अपने मन में कहता है, अंकल सच में आप ऐसा कैसे कर सकते हैं मेरे साथ। तभी अंकल सबकी तरफ देखते हैं और कहते हैं, सब जल्दी अपना लंच फिनिश करो, समझे। सभी लोग लंच करने लगते हैं क्योंकि लैंड मेंशन में कोई भी खाना खाते टाइम कभी भी बात नहीं करता था, इसलिए सब साइलेंटली लंच करने लगते हैं। लेकिन वांग जी, वांग जी तो खाना ही नहीं चाहता था, उसका तो पूरा ध्यान बस विंग पर था। उधर बेचारा विंग, उसकी भी सेम हालत थी, वो खाते टाइम बस वांग जी की तरफ ही देख रहा था। तभी लैनकुरन दोनों को देखते हैं और वो अपने मन में एक स्माइल करते हैं। तभी वो विंग से कहते हैं, क्यों विंग, क्या हुआ, क्या तुम्हें खाना पसंद नहीं आ रहा? विंग कहता है, नहीं अंकल, खा, खाना अच्छा है। तो विंग लैनकुरन कहते हैं, तो जल्दी खाना फिनिश करो, फिर तुम्हें आराम भी करना है ना। विंग हम्म कहता है। सभी अपना लंच फिनिश करते हैं। तभी लैनकुरन लंच फिनिश करके वांग जी और सिचैन को अपने साथ ले जाते हैं स्टडी रूम में। उधर वेंचिंग और विंग दोनों किचन क्लीन करते हैं। वेंचिंग विंग से कहती है, विंग जाओ तुम अपनी स्टडी करो और तुम्हारी तबीयत भी ठीक नहीं है ना, तुम आराम करो, मैं ये सब कर लूँगी, वैसे भी मेड है ना मेरी हेल्प के लिए। विंग कहता है, पर मैं आपकी। वेंचिंग कहती है, विंग जाओ। तभी विंग वेंचिंग से कहता है, पर, पर मेरी बुक्स तो वो ऊपर वा, वा, मिस्टर लैन के कमरे में है। वेंचिंग कहती है, ठीक है जाके ले लो, वैसे भी अभी भी वांगची नहीं है ना, जब तक तुम अपनी बुक्स लेके आ जाओ। विंग हम्म कहता है। वो जैसे ही ऊपर जाता है और विंग के रूम, वांगजी के रूम में जाता है तो उसे एक अलग ही एहसास होता है। वो हर जगह देखता है और उसके चेहरे पे एक स्माइल आ जाती है। वो बेड पे बैठता है, उस पर लेट जाता है और पिल्लो को हग कर लेता है। वो अपने मन में बहुत स्माइल करता है। उसे वो रूम बहुत पसंद है। उसे हर जगह वांगजी का एहसास हो रहा था। वो एक स्माइल करता है। तभी वो अपने मन में सोचता है, नहीं नहीं नहीं, मुझे जल्दी यहाँ से जाना होगा, अगर अंकल को पता चल गया तो वो बहुत डांटेंगे। ऐसा सोच के वांगजी सॉरी विंग जल्दी से टेबल से बुक लेने लगता है। लेकिन जैसे ही विंग अपनी बुक लेके रूम से निकलने ही वाला था, सामने वांगजी आ जाता है। वांगजी को देखकर भी एकदम शॉक्ड हो जाता है। वो भी वांगजी से कहता, आ, आ, आप? वांगजी कहता है हाँ। विंग तुम यहाँ? विंग कहता है मैं मैं वो अपनी बुक्स लेने आया था। तभी वांगजी देखता है कि विंग बाहर जाने की कोशिश कर रहा है। तभी वांगजी विंग का हाथ पकड़ता है और उसे अंदर खींच लेता है। वो विंग को दीवार के सहारे पिन कर देता है। डर की वजह से विंग की पूरी बुक्स नीचे गिर जाती हैं। वांगजी विंग को दीवार के सहारे पिन करके उसके लिप्स को कैप्चर कर लेता है। विंग तो ये देख के एक पल के लिए शॉक हो जाता है। वांगजी तो विंग को बस किस किए जा रहा था, लेकिन थोड़ी देर बाद विंग भी वांगजी को किस रिटर्न करने लगता है। दोनों एक दूसरे को बहुत टाइम तक किस करते हैं, एक दूसरे के लिप्स को सक करते हैं, लिक करते हैं, टंग के साथ खेलते हैं। थोड़ी देर बाद दोनों का किस, जब दोनों ब्रेथलेस होते हैं तो किस को बंद करते हैं। तभी वांगजी विंग्स की तरफ गुस्से में देखता है और कहता है तुमने अंकल से क्यों नहीं कहा कि तुम यहाँ रहना चाहते हो? विंग कहता है क्या, क्या आप चाहते हैं मैं अंकल को बोलूं कि मैं नहीं, आप जानते हैं ना अंकल को कितना गुस्सा आता है। नहीं मुझे तो अंकल से बहुत डर लगता है और मैं ये नहीं कह सकता, समझे आप? और मुझे जाने दीजिए, अंकल को पता चला तो वो आपको और मुझे दोनों को डांटेंगे। वांगजी विंग को कमर से पकड़ता है, अपनी तरफ खींच लेता है और कहता है विंग मैं नहीं रह सकता, मुझे इस रूम में बस तुम्हारी याद आ रही है। विंग एक स्माइल करता है, उसका पूरा चेहरा रेड हो जाता है। उसे बहुत शाय फील हो रहा था वांगजी की ऐसी बातों से। और वांगजी जो विंग के साथ बस फ्लर्ट किए जा रहा था, किए जा रहा था। तभी वांगजी विंग को वेंचिंग की आवाज़ आती है। वेंचिंग नीचे से जोर से चिल्लाती है विंग। तभी विंग वांगजी को खुद से दूर करता है और कहता है मुझे जाना होगा। विंग कहते, वांगजी कहते विंग, लेकिन विंग जल्दी से वो बुक्स उठाता है और रूम से भाग जाता है। वेंचिंग विंग का रेड चेहरा देखती है और एक स्माइल करके कहती है विंग तुम्हें इतना टाइम क्यों लगा? विंग कहता है नहीं, नहीं तो मैं आ रहा था, मैं बस वो अपनी बुक्स ढूंढ रहा था। तभी वेंचिंग की नज़र वांगजी पर पड़ती है, जो वांगजी भी रूम से बाहर आ रहा था। वेंचिंग विंग को देखती है और स्माइल करके कहती है ठीक है तुम अपने रूम में जाओ, स्टडी करो। विंग हम कहता है। वांगजी जाते हुए विंग को देखता है और अपने चेहरे पे एक स्माइल लेके वो अंदर स्टडी रूम में चला जाता है। वेंचिंग भी विंग को देख के बहुत स्माइल कर रही थी, क्योंकि विंग के रेड चेहरे से उसे पता चल गया था कि क्या हुआ है। तभी वो विंग से कहती है विंग मुझे लगता है कि भी एक वीक तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल होने वाला है और तुमसे भी ज़्यादा वांगजी के लिए। पता नहीं ये पनिशमेंट वो मानेगा भी या नहीं। विंग वेंचिंग की ऐसी बात सुनता है तो शर्मा जाता है और वहाँ से भाग जाता है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट पार्ट हम कल देखेंगे, क्या वांगजी सच में इस पनिशमेंट को मानने वाला है या वो कुछ ऐसा करेगा जिससे वो वापस वांगजी को, विंग को अपने रूम में ले आए। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट पार्ट हम कल देखते हैं। Bye bye, take care. Story अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।